Hello friends, welcome to my YouTube channel आज की इस वीडिय आइं डिसकस करेंगे कि आप अपने सिस्टेम के ड्राइव को कैसे हाइड कर सकते हैं यहाँ पर देखे जैसे E ड्राइव है, यहाँ पर I ड्राइव है, F ड्राइव है, J ड्राइव है, और सान ड्राइव है मैं यहाँ पर drive E और I को hide करना चाहता हूं I mean to say कि यह drive मुझी यहाँ show ही ना हूँ तो उसके लिए आप कौन सी process यूज करेंगे कैसे करेंगे और यहाँ पर मैं आपको पहले से एक चीज बता दूँ इस process को थोड़ा ध्यान से करिएगा hide करने में तो easy है लेकिन keyword जब मैं इसको unhide करते हैं keyword हमारा जो data है उसमें keyword हमारे गलती से format पर click हो जाता है तो यह थोड़ा ध्यान रखिएगा तो देखें दो drives को hide कैसे करना है तो यहाँ पर देखें इस PC आ रहा है same आप windows 7, 8.1 और 8 और उसके बाद 10 में कर सकते हैं यहाँ पर मैं right click करूँगा right click करने के बाद आप यहाँ जाएंगे manage pay manage pay click करने के बाद आपका यहाँ जो device management option है वो open हो जाएगा इसमें आपने जाना है disk management में यहाँ computer management आपका open हो गया यहाँ device manager आप देख सकते हैं कौन से drivers वेरा available है फिलाल हमें यहाँ disk management में जाना है because हमें यहाँ से दो drive hide करने है so मैं यहाँ disk management में चला गया कौन-कौन से drive hide करने है मुझे E और I तो देखें यहाँ पर इसको मैं maximize कर लेता हूँ यहाँ e drive इसके ओपर आप right click करेंगे और उसके बाद जाएंगे change drive letters and path इसको click करके remove कर दीजिए yes कर दीजिए यहाँ पर आ रहा है signing और removing drive letter on the current boot or paste file volume is not allowed तो चली इसमें मेरी थोड़ी problem है drive में आपको दूसरा और कर देता हूँ तो यहाँ पर हमारा था e और दूसरा था i चली अब दूसरे i को करते हैं तो यहाँ i drive देखते हैं कहाँ पर this one is i drive right click करेंगे change remove इसको remove करता हूँ yes करता हूँ तो यह remove हो गया यहाँ से the system volume is currently in use continuous on इसको yes कर दीजिए कोई problem नहीं है तो अब मैं आपको बता देता हूँ यहाँ हमने एक ही drive flow hide किया है और दूसरा यहाँ से मैं J कर देता हूँ J भी देख लीजिए एक drive यहाँ से hide हो गया red color का और दूसरा मुझे J करना है this one जिसकी यहाँ 48 GB something memory है तो यहाँ पर मैं J पे click कर रहा हूँ same right click किया change device letters remove किया yes किया और यह हमारे दो दोनों drives है यह देखे यहाँ से hide हो गए अब देखे यह तो आपके drives hide हो गए इसका फाइदा क्या है बेनिफिट क्या है कि आप से कोई laptop वेरा ले लेता है और आपका इसमें personal data होता है और आप नहीं चाहते कि यह personal data कोई other person देख सके तो आप drives को hide कर सकते हैं यह process बहुत ही कम persons को पता है अगर हाँ अगर आप tactical line में है फिर तो चलिए पता भी होगा अगर आप non technical person हैं तो बहुत कम persons को यह पता है अब देखे इसको show करना है same process है जो drive आपका hide है उस पर आप right click करेंगे जैसे इसी पर right click किया change device path इसमें आप add करेंगे और इसको ok कर दीजिए तो मैं यहाँ पहला show drive कर देता हूँ यह देखिए यहाँ पर पहला drive show हो गया और दूसरा show करना है उस पर भी आप same ऐसी करेंगे उस drive के उपर आप जो भी आपका drive था right click करेंगे change आपका वहाँ पर आया drive letter and pass इसको add करेंगे यहाँ से ok करेंगे और आपका drive यहाँ पर open हो जाएगा मेंटू से show हो जाएगा आपको show कर देता हूँ यह दिखिए मैंने यहाँ पर drive एक show किया था इस वन और दूसरा यहाँ पर देख लेते हैं फिर से एक वाइट क्लिक करेंगे change यहाँ पर हो गया है दुख बुख के दन ok तो यहाँ पर देखिए आप refresh करेंगे की वार आपका drive पर directly show नहीं होता तो आपको refresh करेंगे यहाँ आपके दोनों drives जो आपने हाइड किये थे वो शो हो जाएंगे so friends ऐसे आप अपने drives को hide कर सकते हैं यह तो मैंने आपको सिरफ दो drives की आप सारे कर सकते हैं लेकिन C drive को hide को hide नहीं कर सकते हैं इसमें आपका main operating system है इसको हाइड करने ही किलिए हम आपको यह अलग से trick बताऊंगा जिसकी हाल से आप सारे ही अपने जो drives आपको hide कर सकते हैं so friends आपको सास करके देखिए if you face any problem comment box में comment कीजिए और साथ के साथ हमारे youtube चैनल को like subscribe करना मत भूलिए so in future जो भी latest update आएगा उसको notification आपको timely मतारे so thank you friends watching this video and for your previous time